हेलो दोस्तों, INDIAN OIL के बारे में पाँच चीजों पर हम वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले रिजल्ट्स आ रहे हैं क्वार्टर वन के, उसके बारे में और डिविडेंड पर हम डिस्कस करेंगे। फिर share price पिछले कुछ महीनों से नीचे गिर रहा है, उसका हम कारण जानने की कोशिश करेंगे। फिर क्वार्टर फोर में कैसा बिजनेस ट्रेंड था, फिर पिछले साल क्वार्टर वन, क्योंकि उसी के साथ तो इस बार का क्वार्टर वन का रिजल्ट कंपेयर होगा, तो कैसे बिजनेस ट्रेंड्स थे, कैसे फाइनेंशियल्स थे, उसको हम समझेंगे। इस रिजल्ट्स में कैसा एक्सपेक्टेशन है उसको हम जानेंगे, और INDIAN OIL के जो बिजनेस को लेकर क्या फ्यूचर में ट्रिगर्स हैं उसको हम जानेंगे। लेकिन सबसे पहले दोस्तों नोट करके रखिए, 29 जुलाई, 29 जुलाई जिस दिन क्वार्टर वन मतलब अप्रैल से जून, इन तीन महीनों के रिजल्ट्स आने वाले हैं। अभी कुछ दिनों पहले ही बोनस एडजस्टमेंट हुआ था, जहाँ पर दो शेयर जिनके पास भी थे और उनको एक शेयर मिला हुआ था। तो बोनस एडजस्टमेंट के बाद अब आ रहा है डिविडेंड। तो डिविडेंड टू रुपीज फोर्टी पैसा का INDIAN OIL की तरफ से डिक्लेयर हुआ है। ये, ये फाइनल डिविडेंड था दोस्तों। तो इसकी इंपॉर्टेंट डेट है अगस्त 11, ये एक्स डिविडेंड डेट है, मतलब अगस्त 11 से पहले जिनके पास भी INDIAN OIL का शेयर है वो इस डिविडेंड के लिए एलिजिबल है। और जो पेमेंट होगा वो एजीएम के 30 दिन अंदर हो जाएगा। तो एजीएम का डेट अभी तक हमको पता नहीं है। अब दूसरी चीज पर आते हैं दोस्तों, share price प्रेशर में है पिछले दो तीन महीनों से। तो देखिए, रशिया ने यूक्रेन पर अटैक किया तो उसके कारण बहुत सारे देशों ने सैंक्शन लगा दिया रशिया के ऊपर। अब रशिया ऑयल और गैस दोनों का निर्यात भी करता है, तो वो करना थोड़ा सा मुश्किल हो गया। तो इन सब जियोपॉलिटिकल कारणों के कारण जो ऑयल के प्राइसेस हैं वो बढ़ गए। तो हमने देखा 110 डॉलर, 120 डॉलर से भी ऊपर हमको जो है पर बैरल हमको प्राइस देखने को मिले थे। अभी तो चलिए 100 डॉलर के पास आ गया, लेकिन प्राइस ऑयल के बहुत बढ़े हुए हैं। तो जब हम रिफाइनरी की बात करते हैं तो रिफाइनरी का मार्जिन बढ़ेंगे, लेकिन चूँकि ऑयल मार्केटिंग कंपनियाँ हैं INDIAN OIL, तो जब वो मार्केटिंग कर रही है तो उस हिसाब से इंडिया में क्या प्राइस बढ़ा पाए हैं वो? शायद उसका आंसर नहीं, क्योंकि आप खुद जाके देख सकते हैं तीन चार महीने पहले आप भी जो अपने पेट्रोल पंप में जो आपका पेट्रोल डीजल का भाव देते थे, आज भी शायद उसके आसपास ही भाव दे रहे हैं। गवर्नमेंट ने इनफैक्ट थोड़ा सा उन्होंने अपनी ड्यूटी कम की थी, तो इसीलिए यहाँ पर उनके जो मार्जिन हैं वो नेगेटिव हो गए। INDIAN OIL अभी ऑयल मार्केटिंग में लॉस कर रही है और यही बड़ा लॉस भारत पेट्रोलियम और हिंदुस्तान पेट्रोलियम में भी देखने को मिलेगा दोस्तों। तो ये इंपॉर्टेंट चीज आपको ध्यान में रखनी है। अब क्वार्टर फोर अप्रैल से जून, ठीक है, कैसा यहाँ पर रेवेन्यू था, तो 1.99 लाख करोड़ का रेवेन्यू था, जो कि अगेन क्वार्टर फोर 2021 के साथ मैं कंपेयर करूँ तो 1.53 लाख करोड़ था। रेवेन्यू उनके बढ़े हैं, लेकिन पिछले साल जब रेवेन्यू कम था तो उन्होंने 8,781 करोड़ का प्रॉफिट किया था। इस बार रेवेन्यू ज्यादा था 1.99 लाख करोड़, 2 लाख करोड़ के आसपास, लेकिन 6,021 करोड़ का प्रॉफिट किया, मतलब प्रॉफिट घटे दोस्तों। तो बहुत बड़ा रीजन था क्योंकि मार्केटिंग में उन्होंने लॉस करना शुरू कर दिया। अब क्वार्टर वन का रिजल्ट आ रहा है, तो क्वार्टर वन के रिजल्ट्स में हम पिछले साल के साथ कंपेयर करेंगे तो मैं डेटा भी बता देता हूँ। तो पिछले साल जो इनकम थी 1.5 लाख करोड़ की थी, डेढ़ लाख करोड़ के से थोड़ा ऊपर। और इस, और जो प्रॉफिट जो उन्होंने किए थे 5941 करोड़ के किए थे। तो ये दो इंपॉर्टेंट नंबर है जो आपको ध्यान में रखना है। जब भी ये रिजल्ट्स आएँगे तो आप इसको ध्यान में रख सकते हैं। तो दोस्तों, हम यहाँ पर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट, फंडामेंटल्स और बिजनेस पर ही फोकस करते हैं और इसके ऊपर मेरे कुछ कोर्सेज भी हैं Fingrad में जिनको आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। इनफैक्ट उस पूरे प्लेटफॉर्म में 50 से ज्यादा कोर्सेस और वेबिनार्स हैं जिनको आप एक्सप्लोर कर सकते हैं और अभी इंट्रोडक्टरी 50% डिस्काउंट का भी ऑफर चल रहा है। चौथी चीज पर मैं आता हूं, अभी जो रिजल्ट आएंगे जो अप्रैल से लेकर जून महीने के, तो ये जो रिजल्ट्स हैं उनमें क्या एक्सपेक्टेशन रह सकती है। तो देखिए, मार्केटिंग के वॉल्यूम्स जो हैं, मतलब जो उन्होंने तेल जो बेचा है वो इंक्रीज हो सकते हैं, ठीक है, क्योंकि चीजें बहुत नॉर्मलाइज हो गई है। कोविड में बहुत बड़ा डिसरप्शन था आपकी हमारी लाइफ में, लेकिन अब चीजें बहुत नॉर्मलाइज हो गई है तो वो बढ़ सकते हैं। रिफाइनिंग मार्जिन बढ़ सकते हैं क्योंकि प्राइसेस बढ़े हैं तो रिफाइनरी कंपनी को बहुत फायदा हुआ है तो उनके मार्जिन बढ़ सकते हैं। लेकिन मार्केटिंग में बड़े लॉस होने की उम्मीद है। आज भी हम उतना ही तेल दे रहे हैं जब भी आप अपनी टू व्हीलर को या फोर व्हीलर को जब भी आप पेट्रोल डीजल भरवा रहे हैं तो, तो कंपनियां यहां पर लॉस कर रही है और लॉस कर रही है तो उसके कारण आईसीआईसीआई जो सिक्योरिटीज है उन्होंने एक एनालिसिस की थी और 1936 करोड़ का प्रॉफिट होने की उन्होंने कहा है कि उम्मीद है, जो कि पिछली बार से 68% डिक्रीज है। तो बहुत बड़ा प्रॉफिट की उम्मीद नहीं रखे। इनफैक्ट उन्होंने भारत पेट्रोलियम और हिंदुस्तान पेट्रोलियम में तो लॉसेस की भी उम्मीद की है, एटलीस्ट INDIAN OIL में तो प्रॉफिट होने की उम्मीद है, बट दो तिहाई जो है प्रॉफिट है वो यहां पर कम होने की पूरी उम्मीद है। तो इसको इन्वेस्टर्स को ध्यान में रखना चाहिए और इसीलिए हमने देखा भी है अप्रैल से किस हिसाब से share price भी गिरा हुआ है INDIAN OIL का। अब आखिरी चीज, फ्यूचर में क्या ट्रिगर्स आप देख सकते हैं INDIAN OIL के ऊपर। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट ट्रिगर है जो भी पेट्रोल और जो डीजल के प्राइस बढ़ रहे हैं वो पास ऑन कर दिए जाए। अब इंडिया में थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि प्राइस ऑलरेडी बढ़े हुए हैं, इन्फ्लेशन की मार हम आप सब लोग हमारे घर के बजट में देख रहे हैं, तो थोड़ा सा तो मुश्किल है ही, तो इसलिए कंपनियां भी नहीं बढ़ा पा रही है, ठीक है। बट यहां पर दूसरी चीज हो सकती है जो कि हमारे आपके या INDIAN OIL के किसी के हाथ में नहीं है, वो है क्रूड के प्राइस कम होना। तो वो जितना कम हो उतना अच्छा। देखिए 120 डॉलर तक चला गया था पर बैरल, अभी 100 के पास है, और जितना नीचे जाए तो कंपनियां एटलीस्ट कुछ लेवल पर उनको भी एक राहत की सांस आ सकती है। तो वो एक बहुत बड़ा एक ट्रिगर हो सकता है क्रूड के प्राइस नीचे जाए। उसके अलावा चलिए इस बार तो प्रॉफिट थोड़ा ड्रॉप हो रहा है, लेकिन अभी भी जुलाई से सितंबर है, फिर दिसंबर तक है, तो कॉन्सिस्टेंट वो dividend भी पे कर रहे हैं। अगर आप पिछली बार का dividend देखें तो एक अच्छा खासा उन्होंने dividend दिया हुआ है जब हम INDIAN OIL की बात कर रहे हैं, प्लस बोनस भी दिया हुआ है और वो प्रॉफिट कर रही है और dividend एटलीस्ट चलिए उतना नहीं तो उसके आसपास भी अगर रख पाती है तो इन्वेस्टर्स कहीं ना कहीं उसको भी पॉजिटिवली ले सकते हैं। बाकी पाइपलाइन का जो उनका बिजनेस है वहां पर कॉन्सिस्टेंटली वो प्रॉफिटेबल अभी हो रहे हैं। उसके अलावा अभी जो नई टेक्नोलॉजी है जहां पर रिलायंस ग्रुप है, अदानी ग्रुप है, टाटा ग्रुप है, बहुत एग्रेसिवली जा रहे हैं, जहां ग्रीन एनर्जी, रिन्यूएबल एनर्जी पर वो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो सिमिलरली INDIAN OIL जो उनकी मथुरा में रिफाइनरी है वहां पर भी ग्रीन हाइड्रोजन पर वो काम कर रही है।
अभी रिसेंटली एनटीपीसी के साथ भी उन्होंने टाई अप किया हुआ है, तो इन सब चीजों पर भी वो काम कर रही है। पर यह बात सही है कि इन सब चीजों से वो एक रुपया का भी वो रेवेन्यू नहीं कमा रही है, लेकिन वो फ्यूचर की टेक्नोलॉजीज पर अभी से ही इन्वेस्ट कर रहे हैं और अगर अच्छा यहां पर रिस्पॉन्स मिलता है और अगर अच्छा यहां बिजनेस हो जाता है तो लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टर्स के लिए भी यहां एक फायदा हो सकता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिगर्स हैं। और बिल्कुल रिसेंट में अगर आप क्वार्टर वन की बात करें तो हमको देखना है कि जो प्रॉफिट जो गिर रहे हैं, कितना गिर रहे हैं, मतलब जो एक्सपेक्टेशन है उससे ज्यादा गिर रहे हैं या, या कम गिर रहे हैं। तो ये तो पता ही है कि थोड़ा प्रॉफिट कम होंगे, लेकिन बहुत ज्यादा अगर कम हो जाते हैं या शॉक आ जाता है तो मार्केट शायद इसको पॉजिटिवली ना ले, लेकिन अच्छे रिजल्ट आते हैं, उम्मीद से बेहतर आते हैं, तो फिर मार्केट इसको पॉजिटिवली भी ले सकती है। तो इसीलिए जुलाई 29 बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट है Indian Oil के इन्वेस्टर्स के लिए। दोस्तों आपके समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अर्ली फाइनेंशियल AZadi को सब्सक्राइब करके रखिए। Thank you very much.